नमस्कार भाइयों, मैं आपका दोस्त मोहित pareek और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल bikaner birds information। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप किसी बर्ड का सेटअप लगाना चाहते हैं या आप उसकी सक्सेसफुल ब्रीडिंग करवाना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से करें, क्योंकि काफ़ी भाइयों का कहना है कि मोहित भाई आप जिन भी बर्ड का सेटअप लगाते हैं तो वो आपके यहाँ पे काफ़ी जल्दी ब्रीडिंग करने लगते हैं और हम जो बर्ड लेके आते हैं वो हमारे यहाँ पे जो है लंबे टाइम के बाद ब्रीडिंग करते हैं या लंबे टाइम के बाद भी ब्रीडिंग नहीं करते हैं, ऐसा क्यों होता है। तो आज के इस video में मैं आपको वो सभी टिप्स देने वाला हूँ जिस हिसाब से मैं अपने बर्ड को ब्रीडिंग के लिए तैयार करता हूँ या जो है मैं जब भी कोई सेटअप लगाने की सोचता हूँ तो उसकी शुरुआत किस तरीके से करता हूँ और किस तरीके से अपने बर्ड की जो है एक्स्ट्रा केयर करता हूँ। लेकिन आज के इस video में आपको वो सभी बातें बताने वाला हूँ जब से आप बर्ड परचेज करते हैं और आपके घर पे जब वो ब्रीड करते हैं तब तक की कि उन्हें किस तरीके से रखना चाहिए ताकि वो आपके यहाँ पे जल्दी ब्रीडिंग करें और आप जो सेटअप लगाएं वो कामयाब हो, जो ब्रीडिंग है वो काफ़ी अच्छी निकले और काफ़ी जल्द जो है ब्रीडिंग की शुरुआत हो जाए। तो शुरू करते हैं video. उससे पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया video अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन तक डायरेक्टली आ जाए और आप video को सबसे पहले देख सकें। तो शुरू करते हैं video. आप जब भी किसी बर्ड का सेटअप लगाना चाहें तो सबसे पहले आप उस बर्ड के लिए एक कॉलोनी, जिस क्वांटिटी में आप बर्ड को लेके आते हैं उसके हिसाब से आप एक सेटअप तैयार कर लें और उस सेटअप को तैयार करने के बाद आप जब भी बर्ड परचेज़ करें तो आप कोशिश ये करें कि आप उस बर्ड के पट्ठे परचेज़ करें, क्योंकि इससे आपको एक फ़ायदा होगा कि जो पट्ठे होते हैं उनकी जो प्राइस है वो भी कम लगती है एडल्ट पेयर के मुकाबले। और जब भी आप पट्ठे लेके आते हैं तब तक वो ब्रीडिंग एज में आते हैं, तब तक आपके सेटअप के हिसाब से सेट हो जाते हैं, आपके सेटअप के माहौल के हिसाब से, आप घर के माहौल के हिसाब से सेट हो जाते हैं। और जब भी वो ब्रीडिंग करते हैं तो लंबे टाइम तक ब्रीडिंग करते हैं और जो है वो सेफली ब्रीडिंग करते हैं, वो जो है वो डरते नहीं हैं और काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग भी करते हैं। तो मैं जब भी बर्ड परचेज़ करके लेके आता हूँ तो कोशिश यही करता हूँ कि मुझे पट्ठे मिलें ताकि हमें जो है वो फ़ायदे हों। और तीसरा फ़ायदा ये भी है, जब आप पट्ठों को जो है वो लेके आते हैं और तब तक वो ब्रीडिंग एज में आते हैं तब तक आप उनकी अच्छी डाइट और अच्छी तरीके से कैल्शियम विटामिन की कमी पूरी कर दें ताकि वो लंबे टाइम तक ब्रीडिंग करें और जो है वो काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग करें, बच्चों की जो क्वांटिटी है, अंडों की क्वांटिटी ज़्यादा रहे। तो ये जो है वो तीन सबसे बड़े फ़ायदे हैं पट्ठों को परचेज़ करने के। आप उन्हें मटकी और ब्रीडिंग बॉक्स तब ही दें जब उनके जोड़े लग जाएं या वो ब्रीडिंग एज में आ जाएं, क्योंकि ऐसे में क्या होता है कि कुछ बर्ड तो ऐसे होते हैं मटकी ब्रीडिंग बॉक्स देने से पहले ही जोड़ा लगा लेते हैं, लेकिन कुछ बर्ड ऐसे होते हैं जो कि जो है एडल्ट हो जाते हैं लेकिन वो तब तक जोड़ा नहीं लगाते जब तक हम उन्हें मटकी या जो है बॉक्स नहीं देते हैं। और बहुत बार ये होता है कि जब हम उन्हें पहले मटकी बॉक्स दे देते हैं जब वो पट्ठे होते हैं, ऐसे में वो लंबे टाइम तक मटकी बॉक्स में नहीं जाते, या जो है काफ़ी भाइयों का कहना होता है कि वो मटकी या बॉक्स में जाते तो है लेकिन अंडे नहीं देते हैं। तो ऐसे में आप उन्हें उसी वक्त मटकी या बॉक्स दें जब आपको लगे कि इनके जोड़े लग चुके हैं या ये ब्रीडिंग एज में आ चुके हैं।
तो उस वक्त अगर आपके पास लव बर्ड हैं तो आप उन्हें नेक्स्ट मटेरियल भी दें, या आपके पास बजीज़ हैं तो उन्हें आप गर्म सीड, अच्छा कैल्शियम और अच्छी डाइट जब आप उन्हें देंगे और उनकी जो डेली की जो ज़रूरतें होती है, जैसे कैल्शियम ब्लॉक हो गया, काला नमक, सेंधा नमक और जो है वो समुद्री झाग वगैरह आप उन्हें बर्ड को दें, चाहे आपके पास किसी भी तरीके का बर्ड हो। ऐसे में क्या होता है, जब bird breeding करता है तो उसे कैल्शियम की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है और ऐसे में बर्ड जो है वो कैल्शियम ब्लॉक खाता है। नर और मादा दोनों कैल्शियम ब्लॉक खाते हैं। और अगर आपको जानना है कि कैल्शियम ब्लॉक जो है वो कैसा होता है और किस तरीके से बनता है तो उसकी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आई बटन में भी लिंक दे दूंगा। अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आपके यहाँ पे धीरे धीरे ब्रीडिंग मूवमेंट आने लगेंगे। और सबसे जो ध्यान में रखने वाली बात है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है, जब भी आपके यहाँ के जो बर्ड है वो सेमी एडल्ट हो जाए तो आप जो है ज़्यादा उनके पास ना जाएँ, उन्हें प्राइवेसी दें और जितना हो सके आप उन्हें अकेलेपन में रखें, उन्हें ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें, ताकि आपके यहाँ पे जो बर्ड है वो जल्दी जो है मटकी या बॉक्स को चूज़ करें और ब्रीडिंग शुरू करें। तो मैं जब भी कोई भी बर्ड लेके आता हूँ तो इसी तरीके से करता हूँ, इससे जो है रिज़ल्ट आपके सामने होता है, जो भी होता है। इस दौरान आप टेम्परेचर का ख्याल रखें कि आप अपने बर्ड को जो है वो सही टेम्परेचर प्रोवाइड कर सकें, सही डाइट आप बर्ड को दे सकें और कॉलोनी को अच्छी तरीके से कवर कर सकें, बर्ड बीमार ना हो। और अगर बर्ड बीमार हो भी जाएँ तो आपको जो है किस तरीके से एंटीबायोटिक देनी है, कौन सी एंटीबायोटिक देनी है, तो ये सब वीडियो मैंने बना रखे हैं ऑलरेडी। आप एक बार चैनल पे जाएँ और आप सभी वीडियो देखें तो आपको जो है वो काफ़ी नॉलेज मिलेगी बर्ड पे। हर एक टॉपिक पे मैं वीडियो बनाता हूँ, आप जिन जिन टॉपिक के बारे में बताते हैं, कमेंट करते हैं, उन्हीं टॉपिक पे मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आप एक बार सभी वीडियो देख लें ताकि आपको जो है हर नॉलेज हो और आप जब भी बर्ड परचेज करके लेके आएँ उससे पहले आप जो है अच्छी तरीके से उस बर्ड के बारे में जान लें। तो भाइयों, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा? थोड़ा सा छोटा था, लेकिन आपको जो है मैंने पूरी कोशिश की है कि आप किस तरीके से बर्ड को रखें। और अगर आपको डाइट के बारे में, कैल्शियम के बारे में वगैरह जानना है तो आप चैनल पे जाके ज़रूर वीडियो वगैरह देखें। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड का ख्याल रखें।